दोस्तों, अगर आपको भी एक Sedan मॉडल कार पसंद है और आपकी बजट लगभग 15 लाख के आसपास है तो ये की वीडियो केवल आपके लिए है। आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों को बताएँगे 15 लाख के अंदर आने वाले पाँच सबसे बेहतरीन Sedan मॉडल्स कार के बारे में। तो इस वीडियो के साथ आप लास्ट तक बने रहिए ताकि आप इस खास जानकारी का लाभ उठा सकें। इन पाँच कारों में से आपकी फेवरेट कार कौन सी है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। किसी अन्य कार पर डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हैं। दोस्तों, इस कमाल की वीडियो के लिए एक लाइक कर दे, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दे और ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएँ ताकि आप लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन कभी मिस ना कर पाएँ। दोस्तों, यहाँ पर फिफ्थ पोजीशन से शुरुआत करते हैं, जहाँ पर फिफ्थ पोजीशन पर आने वाली कार है टोयोटा की यारिस। Toyota Yaris की कीमत नौ लाख सोलह हज़ार से शुरू होकर चौदह लाख साठ हज़ार के लिए जाती है। यह यह कार केवल पेट्रोल वेरिएंट पर ही अवेलेबल है, यानी कि Toyota Yaris आपको डीजल पर नहीं मिलता है। इस कार पर आपको मिलती है 1.5 लीटर का पेट्रोल ऑप्शन, जो लगभग एक सौ पाँच पॉइंट चौरानवे बी एच पी तक की पावर जनरेट करती है, यानी कि इस कार पर पावर की कमी बिल्कुल नहीं है। इसके अलावा इस कार पर आपको जो पावर के साथ में जो माइलेज मिलती है वो माइलेज आपको लगभग 17.8 यानी कि लगभग 18 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज मिलती है, जो टेस्टेड माइलेज है, यानी कि ये माइलेज आपको ऑफिशियली ज़रूर मिलेगा। इस कार पर आपको डबल डिस्क ब्रेक दिया गया है, ये भी एक प्लस पॉइंट है, जो इसके फ्रंट और रियर पर दोनों ही पर आपको डिस्क ब्रेक मिलता है। और ये कार की जो लेंथ है वो काफ़ी अच्छी है, 4.42 मीटर की लेंथ है, यानी कि टोयोटा के यारिस की लेंथ भी काफ़ी अच्छी है, जिससे ये कार एक प्रीमियम कार की गिनती पर चली जाती है। इस कार पर आपको काफ़ी बेहतरीन सा स्टोरेज दिया गया है चार सौ छिहत्तर लीटर का, यानी कि आपको स्टोरेज की कमी भी नहीं होगी। इस कार पर थोड़ी सी ग्राउंड क्लियरेंस कम है, लेकिन Sedan मॉडल के अकॉर्डिंग ग्राउंड क्लियरेंस भी ठीक ठाक है, लगभग 160 mm की। इस कार पर आपको 15 इंच के एलॉय व्हील का ऑप्शन दिए गए हैं, जो बेस मॉडल पर व्हील कवर और टॉपेस्ट मॉडल पर एलॉय व्हील के साथ में आती है। अगर आप इस कार पर बेस मॉडल लेते हैं या फिर टॉपेस्ट मॉडल, तो सभी पर आपको सोल पंद्रह इंच के टायर्स ऑप्शन दिए गए हैं। इस कार पर आपको एक प्लस पॉइंट और भी है, जो इसकी एयर बैग्स। अगर आप इसके लोएस्ट मॉडल को लेते हैं तो इस कार पर आपको तीन एयर बैग मिलती है और टॉपेस्ट वेरिएंट को लेते हैं तो आपको यहाँ पर सेवन एयर बैग दी जाती है, जो कि बाकी किसी कार पर इतनी अच्छी फीचर नहीं मिल पाती है। तो ये फीचर आपको काफ़ी अच्छी पसंद आएगी। Toyota Yaris की जो लुकिंग वाइज है वो भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन यह कार उतनी ज़्यादा नहीं बिकती है, जिस कारण से ये लिस्ट पर फिफ्थ पोजीशन पर आती है। इसके बाद फोर्थ पोजीशन पर आने वाली कार है होंडा की सिटी। Honda city की कीमत दस लाख निन्यानवे हज़ार एक शोरूम प्राइस से स्टार्ट होकर चौदह लाख चौरासी हज़ार के लिए जाती है।
इसका यह कार आपको पेट्रोल और डीजल इन दोनों ही वेरिएंट पर मिल जाएंगे, जिसमें से डीजल इंजन 1.5 लीटर का है जो लगभग 97.90 bhp तक की पावर जनरेट करती है, जो कि काफ़ी अच्छी माइल अच्छी पावर है। साथ ही पावर अच्छी होने के साथ साथ 24.1 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज भी देती है इसकी डीजल इंजन। इसके अलावा अगर हम इसके पेट्रोल इंजन की बात करें तो यहाँ पर आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल ऑप्शन भी मिलता है, जो लगभग 119.35 bhp तक की पावर जनरेट करती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन पावर है। यह कार पावर के साथ साथ लगभग 18.4 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज भी देती है, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। इस कार पर आपको फ्रंट पर डिस्क और रियर पर ड्रम ब्रेक दिया गया है और इस कार की लेंथ 4.55 मीटर की है, यानी कि होंडा की सिटी की लेंथ काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, Toyota Yaris से भी ज़्यादा बड़ी है। और ऑब्वियसली होंडा की सिटी एक प्रीमियम कार के लिए ही जानी जाती है, मिड रेंज पर आने वाली प्रीमियम कार। इस कार पर आपको 506 लीटर की बूट स्पेस मिलती है, एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है, लगभग 15 इंच के टायर्स ऑप्शन दिए गए हैं जो टॉपेस्ट वेरिएंट पर कंपनी फिटेड एलॉय व्हील के साथ में अवेलेबल है। यह कार पर आपको 6 एयरबैग दी गई है इसकी टॉपेस्ट मॉडल पर और बेस मॉडल पर 2 एयरबैग दी गई है, तो ये भी काफ़ी अच्छी कार है। इसके बाद थर्ड पोजीशन पर आने वाली कार है स्कोडा की न्यू रैपिड, जिस कार के लॉन्च होते ही इस कार की लुकिंग को इंडिया के मार्केट पर काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाने लगा। जी हाँ दोस्तों, स्कोडा की न्यू रैपिड की लुकिंग काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम कर दी गई है पहले के मुकाबले, और स्कोडा की रैपिड जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी दिख रही है पहले के मुकाबले। इंटीरियर और एक्सटीरियर इन दोनों ही मामले में स्कोडा की रैपिड काफ़ी अच्छी दिख रही है और काफ़ी ज़्यादा सुधारा गया है। इस कार की स्टार्टिंग कीमत सात लाख उनहत्तर हज़ार से शुरू होकर तेरह लाख उनतीस हज़ार के लिए जाती है, जो टॉपेस्ट मॉडल की कीमत है। और अगर हम इस कार की बात करें तो ये केवल पेट्रोल वेरिएंट पर ही अवेलेबल है, इसके आपको डीजल का ऑप्शन नहीं मिलता है। और एक और बात, इस कार पर आपको सभी बेस मॉडल से लेकर टॉपेस्ट मॉडल तक केवल एक ही इंजन ऑप्शन मिलता है, जिस जो कि इसका टर्बो पेट्रोल इंजन है। और टर्बो पेट्रोल इंजन 1.0 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन है। तो ये कार पर आपको जो पावर है वो लगभग 108 bhp तक की पावर दी गई है और लगभग अठारह पॉइंट संतानवे किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज देती है, जो इसके टर्बो इंजन होने के कारण ही इसकी माइलेज इतनी अच्छी मिलती है। इस कार पर आपको फ्रंट पर डिस्क और रियर पर ड्रम ब्रेक दिया गया है और इस कार की लेंथ 4.41 मीटर की लेंथ है, तो लेंथ वाइज भी काफ़ी बेहतरीन है। और लेंथ अगर ज़्यादा है तो ऑब्वियसली बूट स्पेस भी काफ़ी अच्छी होगी, 460 लीटर की बूट स्पेस भी दी गई है। इस कार पर आपको 116 mm की ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है। और अगर हम बात करें तो इस कार पर आपको बेस मॉडल पर 15 इंच और टॉपेस्ट मॉडल पर कंपनी फिटेड एलॉय व्हील के साथ में आने वाले 16 इंच के टायर्स ऑप्शन दिए गए हैं। इस कार पर आपको दो एयरबैग दी गई है, लेकिन स्कोडा की जो बिल्ड क्वालिटी वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन रहती है, जिस कारण से स्कोडा की रैपिड काफ़ी अच्छी सेलिंग पर भी है। इसके बाद सेकंड पोजीशन पर आने वाली कार है मारुति Suzuki ciaz. Maruti Suzuki ciaz भी कम कीमत पर आने वाले एक प्रीमियम कार की गिनती के लिए ही जानी जाती है। इस कार की कीमत आठ लाख इकतालीस हज़ार से शुरू होकर ग्यारह लाख बत्तीस हज़ार के लिए जाती है, जिस कार पर आपको केवल पेट्रोल ऑप्शन मिलता है जो वन पॉइंट लीटर के पेट्रोल ऑप्शन के साथ में अवेलेबल है, जो लगभग 103.26 bhp तक की पावर जनरेट करती है और लगभग बीस पॉइंट पैंसठ किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज देती है, जो इसके मिड हाइब्रिड इंजन के कारण इतनी अच्छी माइलेज इस कार की निकाल कर आती है। इस कार पर आपको फ्रंट पर डिस्क और रियर पर ड्रम ब्रेक दिया गया है। इस कार की पर अगर हम बात करें तो इस कार की लेंथ 4.5 मीटर की है, यानी कि ऑब्वियसली सभी इस Sedan मॉडल कार्स की लेंथ वो काफ़ी अच्छी है, क्योंकि हम अब सभी लोगों के लिए top five best sedan model car की लिस्ट लाए हैं। इस कार की लेंथ ज़्यादा होने के साथ साथ बूट स्पेस भी काफ़ी ज़्यादा है, जहां पर आपको लगभग 510 लीटर की बूट स्पेस मिल जाती है और लगभग 170 mm की ग्राउंड क्लियरेंस भी देखने को मिलती है। इस कार पर आपको बेस मॉडल पर 15 इंच और टॉपेस्ट मॉडल पर 16 इंच के टायर्स ऑप्शन दिए गए हैं, जहां पर कंपनी फिटेड एलॉय व्हील का भी ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर इसकी इस कार पर भी आपको दो एयरबैग ही मिलते हैं, लेकिन बाकी कार्स के मुकाबले बिल्ड क्वालिटी के मामले में तो आप Suzuki को नहीं बोल सकते, क्योंकि बिल्ड क्वालिटी Suzuki की उतनी अच्छी नहीं है। लेकिन प्रीमियम रेंज के बारे में या फिर एक, एक यूनिक लुक के मामले में मारुति Suzuki ciaz काफ़ी अच्छी सेलिंग पर भी है और काफ़ी अच्छी दिखती भी है। इसके बाद फर्स्ट पोजीशन पर आने वाली कार है Hyundai की वरना। Hyundai Verna काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है और ऑब्वियसली एक प्रीमियम कार की गिनती पर भी आती है और इस कार को लोगों के बीच काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है। एक टॉप सेलिंग Sedan मॉडल की कार की गिनती में ये कार भी आ जाती है। इस कार की कीमत नौ लाख दस हज़ार से शुरू होकर पंद्रह लाख उन्नीस हज़ार के लिए जाती है, जो पेट्रोल और डीजल दोनों ही वेरिएंट पर अवेलेबल है। इस कार पर आपको 1.5 लीटर का डीजल ऑप्शन मिलता है, जो 113 bhp की पावर जनरेट करती है, लगभग 25 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज देती है। 1.5 लीटर के पेट्रोल ऑप्शन के साथ भी अवेलेबल है, जो ऑब्वियसली एक सौ तेरह एक सौ तेरह बी एच पी तक की पावर जनरेट ही करती है। लेकिन इसका पेट्रोल ऑप्शन पर आपको 17.7 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज मिलती है, यानी कि इसका आपको डीजल या फिर पेट्रोल किसी भी ऑप्शन में लेते हैं तो आपको, आपको पावर सेम मिलेगा, माइलेज वाइज डिफरेंस मिलेगा। इस कार पर आपको टॉपेस्ट मॉडल पर एक टर्बो ऑप्शन भी मिलता है, जो 1.0 लीटर का टर्बो पेट्रोल ऑप्शन है, जो 118 bhp की पावर जनरेट करती है, जो लगभग 19.2 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज देती है। इस कार पर आपको फ्रंट पर डिस्क और रियर पर ड्रम ब्रेक का ऑप्शन दिया गया है, लेकिन अगर आप इसके टर्बो पेट्रोल ऑप्शन को लेते हैं तो वहाँ पर आपको दोनों ही पर फ्रंट पर और रियर पर दोनों ही पर डिस्क ब्रेक का ऑप्शन दिया गया है, जो कि एक अच्छी बात है अगर आप इसके टॉपेस्ट मॉडल को लेते हैं। इस कार की इस कार की लेंथ 4.44 mm की है, यानी कि इस कार की लेंथ भी काफ़ी अच्छी है, 4.4 मीटर की। तो इस कार की लेंथ वाइज भी यानी कि आपको कोई कमी नहीं आएगी और लेंथ ज़्यादा है, जिस कारण से इस कार पर आपको 480 लीटर की बूटी स्पेस भी दी गई है। लगभग एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है और लगभग 15 इंच के टायर्स ऑप्शन दिए गए हैं इसके बेस मॉडल पर और 16 इंच के tyres option company fitted alloy wheel के साथ आने वाले 16 इंच के टायर्स ऑप्शन दिए गए इसके टॉपेस्ट मॉडल पर या फिर टर्बो वेरिएंट पर। इस कार पर आपको टॉपेस्ट मॉडल पर सिक्स एयरबैग दी गई है सेफ्टी वाइज और Hyundai की बिल्ड क्वालिटी भी ठीक ठाक ही है, जिसका आंसर अगर Hyundai की कार को भी लेते हैं तो आप सेफ भी रहेंगे और एक प्रीमियम फील भी आपको इंटीरियर और एक्सटीरियर दोनों ही तरफ से होगा। तो ये पांच कार हैं जो आप पंद्रह लाख के अंदर ले सकते हैं। इनमें से कौन सी कार आपकी सबसे ज़्यादा पसंद आया कमेंट करके जरूर बताइएगा। किसी अन्य कार पर डाउट हो, कोई सवाल पूछना हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद जरूर आया होगा। तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। ऐसे एक नए वीडियो के साथ मिलता हूँ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।